गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक है, वो बैटरी है, उसका दूसरा पार्ट है। जैसा कि हमने कल देखा था, कल जो हम देख रहे थे, कल हमने क्या पढ़ा था कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी सेल में जो क्या है, डिफरेंस है तो उसको हम लोग देख रहे थे। तो जिसमें से हमने क्या देखा, चार पॉइंट, तीन पॉइंट हमने देखा। ये एक पॉइंट है। देखिए, जो प्राइमरी सेल होता है, प्राइमरी सेल में क्या होता है कि जो स्वनिरावेशन दर यानी सेल्फ डिस्चार्जिंग रेट बहुत कम होता है, ठीक है। देखिए, अगर घड़ी की बैटरी अगर हम लगाते हैं तो उस उस केस में क्या होता है, वो लगभग दो महीने तीन महीने तक चलता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा सेकेंडरी सेल होता है तो सेकेंडरी सेल में क्या होता है कि उसमें जो स्वनिरावेशन है यानी जो डिस्चार्जिंग रेट होती है वो थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है। क्यों? तो जैसे मान लीजिए कि अब मोबाइल में जो है, अच्छा प्राइमरी सेल में क्या, प्राइमरी सेल क्या होते हैं? प्राइमरी सेल हमारा वह सेल होता है जिसमें कि एक बार जब डिस्चार्ज हो जाए तो दोबारा हम उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा सेकेंडरी सेल होता है, सेकेंडरी सेल क्या होता है कि एक बार जब वो डिस्चार्ज हो जाए तो उसको हम फिर चार्ज करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक। तो ये सबसे बड़ा अंतर ये है कि जो प्राइमरी सेल होता है उसमें डिस्चार्जिंग रेट बहुत कम होता है, लेकिन सेकेंडरी सेल में जो डिस्चार्जिंग रेट होता है वो प्राइमरी सेल की अपेक्षा क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है। अगर हम कल की बात करें तो कल हमने देखा था सेल, आज हम देखेंगे बैटरी। वैसे अगर हम सेल देखें तो सेल क्या होता है, तो देखिए सेल कुछ नहीं है, जो सेल होता है वो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में जो बदलने वाली जो इकाई है, जो यूनिट है, वही उसको क्या कहेंगे, सेल कहेंगे, ठीक है। सेल में जो होती है उसका ऊर्जा परिवर्तन की यह क्रिया उसके इलेक्ट्रोलाइट की पारस जो परस्पर रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होती है। मतलब क्या है कि सेल में जो केमिकल एनर्जी है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में किसके कारण से होती है, तो वो उसमें जो इलेक्ट्रोलाइट यानी जो इलेक्ट्रोलाइट मटेरियल होता है, वैद्युत अपघट्य। इलेक्ट्रोलाइट का मतलब क्या होता है, वैद्युत अपघट्य। जैसा हमने कल बताया था ना कि जो हमारा सेल होता है उसमें क्या होता है, यहाँ पे दो मेटल के रॉड होते हैं, एक जो है कि हमारा प्लस पॉजिटिव रॉड होता है, दूसरा हमारा निगेटिव रॉड होता है। जो पॉजिटिव रॉड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं, ठीक है। जो हमारा निगेटिव रॉड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कैथोड बोलते हैं, ठीक है। इन दोनों रॉडों को जो है कि हम किसमें एक मर्ज मर्ज करके रखते हैं, एक लिक्विड में या फिर मतलब एक वैद्युत अपघट्य पदार्थ में जो है कि उसको डुबा करके रखते हैं। तो जिस पदार्थ में हम दोनों रॉडों को क्या करते हैं, डुबा करके रखते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइट जो इलेक्ट्रोलाइट है मतलब जो वैद्युत अपघट्य पदार्थ है, वही वैद्युत अपघट्य पदार्थ इसमें मतलब जो सेल हो या फिर जो बैटरी हो तो सेल में रासायनिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने का जो है कि एक जरिया होता है। मतलब इसी के कारण से जो है कि उसमें रासायनिक ऊर्जा जो है वैद्युत ऊर्जा में चेंज होता है, ठीक है। और तो ये होता है। अब देखते हैं बैटरी क्या होता है। देखिए बैटरी कुछ नहीं है, जैसे कि ये बैटरी जो है कि एक कॉम्बिनेशन होता है सेल का, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, दो या दो से अधिक सेल का जो है, या तो फिर हम उसको सीरीज में या पैरेलल में या सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में उसको जोड़ करके हम बैटरी बनाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि बैट दो या दो से अधिक सेलों का जो समूह होता है उसको हम क्या कहेंगे, बैटरी कहेंगे। तो बैटरी क्या होता है, तो बैटरी दो या दो से अधिक सेलों के सेलों का संयोजन होता है, कनेक्शन होता है होता है। यह वह सोर्स होता है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। जो क्या करता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जाहिर सी बात है कि अगर सेल सेल जो है कि अगर रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में अगर परिवर्तित करेगा तो बैटरी भी तो करेगा, क्यों? क्योंकि उसका वो कॉम्बिनेशन है। अर्थात दूसरे शब्दों में बोलें तो सेलों के समूह को जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है उसको हम क्या बोलेंगे, बैटरी, ठीक है। उपयोग तो आप लोगों को पता ही होगा कि किसमें किसमें उपयोग करते हैं। जो वैद्युत जो बैटरी होती है उसका हम किसमें उपयोग करते हैं, पहला जो उपयोग है वैद्युत शक्ति उत्पादन केंद्र, मतलब जहाँ पर हमारा इलेक्ट्रिकल पावर जनरेट होता है, जहाँ इलेक्ट्रिकल पावर को पैदा किया जाता है, उसमें हम बैटरी का उपयोग करते हैं। अब वहाँ कहाँ उपयोग होता है, तो जो हमारे सब स्टेशन होते हैं, ठीक है, या फिर जहाँ पे हमारे जो है कि जनरेटिंग स्टेशन होते हैं, उसमें होते हैं कई सारे कंट्रोल पैनल, ठीक है, कंट्रोल पैनल, उसमें हमारे जो है कि बहुत सारे सेफ्टी डिवाइस होते हैं, ठीक है, सेफ्टी डिवाइस होते हैं या और भी कई सारे बहुत छोटे छोटे जो है कि उपकरण लगे होते हैं, ठीक। तो उसको चलाने के लिए जो है कि हम बैटरी का यूज़ करते हैं। एक चीज़ और है कि जो हमारा बैटरी होता है, ठीक है, बैटरी बेसिकली जनरेट क्या करता है, उससे हमें जो है कि डीसी सप्लाई मिलती है, ठीक। तो कुछ ऐसे उपकरण होते हैं हमारे जो है कि जो शक्ति उत्पादन केंद्र है, मतलब जो जनरेटिंग स्टेशन होता है या फिर जो डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन होता है, उसमें कुछ डीसी सोर्स जो डीसी इक्विपमेंट होते हैं उस उन वो उनको चलाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, बैटरी का, ठीक है। तो वहाँ पे जो है कि हम बैटरी का यूज़ करते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा एनालिसिस प्रोसेस में बैटरी का यूज़ होता है, ठीक।
तो ये सब जो है कि बैटरी के हमारे प्रयोग हैं। अब नेक्स्ट है हमारा recharge rechargeable battery. Rechargeable battery का मतलब क्या होता है कि जिन बैटरियों को पुनः आवेशित करके पुनः विद्युत ऊर्जा ली जा सकती है। देखिए अगर हम कहें तो बेसिकली ये टाइप्स है किसका, सेकेंडरी सेल का। सेकेंडरी सेल में भी क्या होता था कि अगर एक बार वो डिस्चार्ज अगर हो जाए तो उसको हम फिर से चार्ज करके क्या कर सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो जो सेकेंडरी सेल है उनका जब कॉम्बिनेशन बनाएंगे, मतलब बैटरी का वह प्रारूप जो क्या हो जाए कि एक बार डिस्चार्ज होने के बाद फिर से उसको जो है कि हम चार्ज करके उस उससे हम उपयोग में ला सकें, उस बैटरी को हम दूसरे टर्म में क्या कह सकते हैं, रिचार्जेबल बैटरी, ठीक है। तो वही लिखा है कि जिन बैटरियों को पुनः आवेशित करके पुनः विद्युत ऊर्जा ली जा सकती है, रिचार्जेबल बैटरी कहलाती है, ठीक है। इनमें जो है कि होने वाले वैद्युत रासायनिक अभिक्रियाएं विद्युतीय रूप से उत्क्रमणीय होती है। इसमें कुछ नहीं चेंज है, बस खाली जो पूरा का पूरा हम देखें तो सेकेंडरी में ही है, ठीक है। सेकेंडरी वाले में क्या होता था कि एक बार डिस्चार्ज हो जाए तो उसको हम चार्ज करके फिर से यूज़ कर सकते हैं। उसका जो रासायनिक अभिक्रिया होता है वो हमारा उत्क्रमणीय होता है। उत्क्रमणीय अभिक्रिया का क्या मतलब होता है कि ऐसा अभिक्रिया जिसको हम क्या कर सकते हैं, दोनों दिशाओं में चले, ठीक है। मतलब अगर हम कहें तो रिएक्टेंट से रिएक्टेंट से हमारा बनता है प्रोडक्ट, ठीक है। तो हम ये तो हो गया हमारा, अगर केवल रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है तो ये हो गया क्या चीज़, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, एकल डायरेक्शन मतलब यूनी डायरेक्शनल रिएक्शन, ठीक है। लेकिन अगर हम प्रोडक्ट से फिर से अगर उसको हम रिएक्टेंट अगर बना दें तो ये चीज़ क्या कहलाएगा, उत्क्रमणीय अभिक्रिया, यानी बाई डायरेक्शनल रिएक्शन, ठीक है, जो कि केमिस्ट्री में आप लोगों को पढ़ाया गया होगा। तो वो हमारे सेकेंडरी सेल में होते हैं। तो जो रिचार्जेबल बैटरी है कुछ नहीं है, ये जस्ट एक टाइप है किसका, सेकेंडरी बैटरी का, ठीक है। प्राइमरी बैटरी, सेकेंडरी बैटरी, या फिर अगर हम बोले तो प्राइमरी सेल, सेकेंडरी सेल। तो जो रिचार्जेबल सेल है तो उसको हम सेकेंडरी बैटरी ना कह, कह करके उसको हम क्या कहेंगे, रिचार्जेबल बैटरी, ठीक है। तो ठीक है ना। तो जो सेकेंडरी टाइप का, उसको सेकेंडरी सेल का जो टाइप है तो उसको हम सेकेंडरी बैटरी ना करके कह करके उसको हम क्या कहेंगे, सेकेंडरी सॉरी रिचार्जेबल बैटरी, ठीक। दूसरा अगर हम देखें तो दूसरा टाइप क्या हो सकता है, नॉन रिचार्जेबल बैटरी, ठीक। Non rechargeable battery is just like a primary cell, ठीक, ये चीज़ें होती हैं। तो देखिए जो रिचार्जेबल बैटरी है, होते तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमको जो बेसिकली पढ़ना है वो हमें पढ़ना है पहला lead acid battery, silver oxide battery और निकिल कैडमियम बैटरी, ठीक है। जिसमें से जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है हमारा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। This is the very very most important battery. Silver oxide battery और निकिल कैडमियम बैटरी ये पूछता है, लेकिन जो है कि इसको भी पढ़ना ज़रूरी है। तो बेसिकली हमें तीन बैटरी पढ़ने हैं, कौन से? Lead acid battery, silver oxide battery और निकिल कैडमियम बैटरी, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि लेड एसिड बैटरी क्या होता है। तो देखिए लेड एसिड बैटरी सबसे पहले क्या है कि बैटरी जो होता है, तो बैटरी वह डिवाइस है जो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। तो लेड एसिड बैटरी में हम क्या करते हैं कि लेड एसिड बैटरी रासायनिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए एक स्पॉन्ज लेड, ठीक है, छिद्र युक्त सीसा और लेड परऑक्साइड का प्रयोग करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। जो वह बैटरी जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए छिद्र युक्त सीसा, जिसको बोलते हैं स्पॉन्ज लेड, व लेड परऑक्साइड का प्रयोग करता है, उसे हम क्या कहेंगे? लेड एसिड बैटरी, सीसा अम्ल बैटरी या फिर संचायक बैटरी या एक्यूमुलेटर कहते हैं, ठीक है। वह बैटरी जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए छिद्र युक्त सीसा या स्पॉन्ज लेड और लेड परऑक्साइड का प्रयोग करता है, उसे हम क्या कहेंगे? सीसा अम्ल बैटरी या फिर लेड एसिड बैटरी कहेंगे, ठीक है। और भी कुछ इसमें कुछ चीज़ें होती हैं। जो हमारा लेड एसिड बैटरी होता है उसमें हम इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, मतलब इलेक्ट्रो एक इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में जो वैद्युत अपघट्य पदार्थ होता है उसमें हम किसका यूज़ करते हैं? H two S O four, ठीक। और जो हमारे जो रॉड जो यूज़ होते थे उसमें हम किसका यूज़ करते हैं? सबसे पहले यूज़ करते हैं स्पॉन्ज लेड, और दूसरा हम यूज़ किसको करते हैं? लेड परऑक्साइड बैटरी का, सॉरी लेड परऑक्साइड का, ठीक है। तो हमने अभी क्या देखा कि जो हम यूज करेंगे किसका, इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रोलाइट के रूप में तो हम किसका यूज़ कर रहे हैं? H two S O four का, ठीक है। रॉड जो है हमारे, या फिर अगर हम बोलें तो जो हमारे प्लेट होंगी, ठीक है, प्लेट बोलें या फिर जो रॉड बोलें तो जो हमारे रॉड होंगे, पहला तो होगा हमारा स्पॉन्ज लेड, ठीक। स्पॉन्ज लेड को हम यूज किसकी तरह करते हैं? एज अ पॉजिटिव प्लेट, ठीक है, एज अ पॉजिटिव प्लेट, ठीक। या फिर अगर हम कहें तो एनोड के रूप में हम जो है कि इसका यूज़ करते हैं, ठीक। दूसरी चीज़ अगर हम देखें तो जो हमारा लेड परऑक्साइड है, ठीक है, लेड परऑक्साइड को हम यूज़ करते हैं एज अ कैथोड, ठीक है, या फिर बोले तो निगेटिव प्लेट, निगेटिव प्लेट, ठीक। तो अभी तक हमने क्या देखा कि जो हमारा लेड एसिड बैटरी होता है वो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए किसका प्रयोग करता है? स्पॉन्ज लेड और लेड पराक् या और लेड परऑक्साइड का प्रयोग करता है। किसकी उपस्थिति में? तो इलेक्ट्रोलाइट जो है हमारा कौन सा है? H two S O four. Sponge lead हमारा जो होता है वो पॉजिटिव प्लेट होता है जो कि एनोड का काम करता है, और लेड परऑक्साइड जो होता है वो निगेटिव प्लेट होता है जो किसकी तरह काम करता है? कैथोड की तरह काम करता है, ठीक है। अब हम देखेंगे इसका संरचना, ठीक है। तो लेड एसिड बैटरी की संरचना में कई सारे पार्ट होते हैं, जिसमें कौन-कौन से पार्ट हैं? पहला हो गया हमारा संदूक, दूसरा हो गया पृथककारी, तीसरा हो गया हमारा सेल विभाजन, और चौथा हो गया हमारा विद्युत अपघट्य इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है। इसके बाद जो पांचवा पार्ट है वो क्या है? टर्मिनल पोस्ट, और फिर क्या है? आवरण, ठीक। तो ये छह पार्ट होते हैं। अब हम कल के रिवीजन वीडियो में जितने हमारे पार्ट हैं उनको और फिर जो हमारे आ, उसका जो लेड एसिड बैटरी है उसका हम वो वर्किंग प्रिंसिपल इतना जो है कि कल के रिवीजन वीडियो में हम देखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.